दोस्तों, आप सब देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल The honest. तो आज हम अपनी इस वीडियो में बिहार के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि उनका कार्यकाल कितने अरसा का रहा और उनकी Political Party के बारे में भी बताएंगे। तो ये सब जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक बने रहिए। तो सबसे पहले बिहार के Chief Minister बने Sri Krishna Sinha, जिनका Tenure 26 जनवरी 1950 से लेकर 31 जनवरी 1961 का था और इनकी Political Party थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। और दूसरे नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Deep Narayan Singh, जिनका Tenure 1 फरवरी 1961 से लेकर 18 फरवरी 1961 तक रहा और इनकी Political Party थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। और तीसरे नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Binodanand Jha, जिनका Tenure 18 फरवरी 1961 से लेकर 2 अक्टूबर 1963 तक रहा और इनकी Political Party भी इंडियन नेशनल कांग्रेस ही थी। और फोर्थ नंबर पे बिहार के Chief Minister बने Krishna Ballabh Sahay, जिनका Tenure 2 अक्टूबर 1963 से लेकर 5 मार्च 1967 तक रहा और इनकी Political Party भी इंडियन नेशनल कांग्रेस ही थी। और फिफ्थ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Mahamaya Prasad Sinha, जिनका Tenure 5 मार्च 1967 से लेकर 28 जनवरी 1968 तक का था और ये पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने बिहार के, जिनकी Political Party थी जन क्रांति दल। और सिक्स नंबर पे बिहार के मुख्यमंत्री बने Satish Prasad Singh, जिनका Tenure 28 जनवरी 1968 से लेकर 1 फरवरी 1968 तक रहा और ये बिहार के सबसे कम अरसा रहने वाले मुख्यमंत्री रहे, जो कि सिर्फ तीन दिन ही मुख्यमंत्री रहे बिहार के। और इनकी Political Party थी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी। और सेवन्थ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने बीपी मंडल, तो इनकी Political Party थी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी और इनका Tenure 1 फरवरी 1968 से लेकर 22 मार्च 1968 तक रहा। और एट्थ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने भोला पासवान शास्त्री, जिनकी political party Indian National Congress थी और इनका Tenure 22 मार्च 1968 से लेकर 29 जून 1968 तक रहा। और इसके बाद लग गया बिहार में प्रेसिडेंट रूल, जो कि 29 जून 1968 से लेकर 26 फरवरी 1969 तक रहा। और इसके बाद बिहार के नाइन्थ नंबर पर Chief Minister बने Harihar Singh, जिनकी Political Party थी इंडियन नेशनल कांग्रेस और इनका Tenure 26 फरवरी 1969 से लेकर 23 जून 1969 तक रहा।
और इसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री बने भोला पासवान शास्त्री, जो कि दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने और इनकी Political Party थी I N C O और इनका Tenure 22 जून 1969 से लेकर 4 जुलाई 1969 तक रहा। और इसके बाद बिहार में एक बार फिर से प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया, जो कि 6 जुलाई 1969 से लेकर 16 फरवरी 1970 तक रहा। और टेंथ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने दारोगा प्रसाद राय, जिनकी Political Party भी इंडियन नेशनल कांग्रेस ही थी और इनका Tenure 16 फरवरी 1970 से लेकर 22 दिसंबर 1970 तक रहा। और इलेवेंथ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने कर्पूरी ठाकुर, जिनका Tenure 22 दिसंबर 1970 से लेकर 2 जून 1971 तक था और इनकी Political Party थी सोशलिस्ट पार्टी। तो इसके बाद मुख्यमंत्री बने भोला पासवान शास्त्री जी, जो कि तीसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने और इनका Tenure 2 जून 1971 से लेकर 9 जनवरी 1972 तक था और इनकी Political Party भी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। और इसके बाद बिहार में दोबारा से प्रेसिडेंट रूल लगा, जो कि 9 जनवरी 1972 से लेकर 19 मार्च 1972 तक रहा। और ट्वेल्थ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Kedar Pandey, जो कि 19 मार्च 1972 से लेकर 2 जुलाई 1973 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे और इनकी Political Party भी इंडियन नेशनल कांग्रेस ही थी। और थर्टींथ नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Abdul Gafoor, जो कि पहले माइनॉरिटी से मुख्यमंत्री थे और इनकी Political Party थी इंडियन नेशनल कांग्रेस और इनका कार्यकाल 2 जुलाई 1973 से लेकर 11 अप्रैल 1975 तक रहा। और फोर्टीन नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Jagannath Mishra जी, जो कि 11 अप्रैल 1975 से लेकर 30 अप्रैल 1977 तक मुख्यमंत्री रहे और इनकी Political Party थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। और इसके बाद एक बार फिर से बिहार में प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया, जो कि 30 अप्रैल 1977 से लेकर 24 जून 1977 तक रहा। और इसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री बने कर्पूरी ठाकुर जी, जो कि दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने और इनकी Political Party थी जनता पार्टी इस बार और इनका Tenure 24 जून 1977 से लेकर 21 अप्रैल 1979 तक रहा। और फिफ्टींथ नंबर पर बिहार के Chief Minister बने Ram Sundar Das जी, जिनका कार्यकाल 21 अप्रैल 1979 से लेकर 17 फरवरी 1980 तक था और इनकी Political Party थी जनता पार्टी।
तो इसके बाद एक बार फिर से बिहार में प्रेसिडेंट रूल लगा, जो कि 17 फरवरी 1980 से लेकर 8 जून 1980 तक रहा। और इसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री बने जगन्नाथ मिश्रा जी, जो कि दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने और इनकी Political Party इस बार थी I N C I और इनका कार्यकाल 8 जून 1980 से लेकर 14 अगस्त 1983 तक रहा। और सिक्सटीन नंबर पर बिहार के Chief Minister बने Chandrashekhar Singh, जिनका कार्यकाल 14 अगस्त 1983 से लेकर 12 मार्च 1985 तक था और इनकी Political Party थी I N C I. और सेवनटीन नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Bindeshwari Dubey, जिनका कार्यकाल 12 मार्च 1985 से लेकर 13 फरवरी 1988 तक था और इनकी Political Party थी I N C I. और एटीन नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Bhagwat Jha Azad, जिनकी Political Party भी I N C I ही थी और इनका कार्यकाल 14 फरवरी 1988 से लेकर 10 मार्च 1989 तक रहा। और नाइनटीन नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Satyendra Narayan Sinha, जिनका कार्यकाल 11 मार्च 1989 से लेकर 6 दिसंबर 1989 तक रहा और इनकी Political Party भी I N C I ही थी। और इसके बाद एक बार फिर से जगन्नाथ मिश्रा जी बिहार के मुख्यमंत्री बने, जो कि तीसरी बार बने और इनकी Political Party I N C I ही थी और इनका कार्यकाल 6 दिसंबर 1989 से लेकर 10 मार्च 1990 तक रहा। और ट्वेंटी नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने Lalu Prasad Yadav जी, जो कि 10 मार्च 1990 से लेकर 28 मार्च 1995 तक रहे। तो इनकी Political Party थी जनता दल। और इसके बाद बिहार में एक बार फिर से प्रेसिडेंट रूल लगा दिया गया, जो कि 28 मार्च 1995 से लेकर 4 अप्रैल 1995 तक रहा। और इसके बाद Lalu Prasad Yadav जी दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री बने, जो कि 4 अप्रैल 1995 से लेकर 25 जुलाई 1997 तक रहे और इनकी Political Party जनता दल ही थी। तो इसके बाद 21 नंबर पे बिहार के मुख्यमंत्री बनी Rabri Devi, जो कि बिहार की सबसे पहली महिला मुख्यमंत्री बनी और इनकी Political Party थी राष्ट्रीय जनता दल और इनका कार्यकाल 25 जुलाई 1997 से लेकर 11 फरवरी 1999 तक रहा। और इसके बाद प्रेसिडेंट रूल लगा, जो कि 11 फरवरी 1999 से लेकर 9 मार्च 1999 तक रहा। और इसके बाद राबड़ी देवी जी एक बार फिर से बिहार की मुख्यमंत्री बनी, जो कि दूसरी बार था और अब इनका कार्यकाल 9 मार्च 1999 से लेकर 2 मार्च 2000 तक रहा और इनकी Political Party थी आरजेडी। और ट्वेंटी सेकंड नंबर पर बिहार के मुख्यमंत्री बने नीतीश कुमार जी, जो कि 3 मार्च 2000 से लेकर 10 मार्च 2000 तक रहे और इस बार इनकी Political Party थी समता पार्टी। और इसके बाद दोबारा से राबड़ी देवी जी बिहार की मुख्यमंत्री बने, जो कि तीसरी बार था।
अब इनका कार्यकाल 11 मार्च 2000 से लेकर 6 मार्च 2005 तक था और इनकी Political Party थी आरजेडी। और अब इसके बाद दोबारा से प्रेसिडेंट रूल लगा जो कि 7 मार्च 2005 से लेकर 24 नवंबर 2005 तक रहा। और इसके बाद नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री बने जो कि 24 नवंबर 2005 से लेकर 20 मई 2014 तक रहे और इन्होंने इस बार दो बार शपथ ली और इनकी Political Party थी जनता दल यूनाइटेड। और ट्वेंटी थर्ड नंबर पे बिहार के मुख्यमंत्री बने जीतन जीतन राम मांझी जी, जो कि 20 मई 2014 से लेकर 22 फरवरी 2015 तक मुख्यमंत्री रहे और इनकी Political Party थी जनता दल यूनाइटेड। तो इसके बाद एक बार फिर से नीतीश कुमार जी बिहार के मुख्यमंत्री बने, जो कि 22 फरवरी 2015 से लेकर अभी तक ही बिहार के मुख्यमंत्री बने हुए हैं। तो दोस्तों, नीतीश कुमार जी अब तक सात बार बिहार के मुख्यमंत्री होने की शपथ ले चुके हैं, यानी कि ये बिहार के सात बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं, जो कि सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों, ये थे बिहार के सभी मुख्यमंत्री, उनके कार्यकाल और उनके Political Party की लिस्ट। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे से पसंद आई होगी। अगर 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 आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें और हमें कमेंट करके ये बताएं कि नेक्स्ट टाइम Bihar ka mukhyamantri kon बनेगा।